फाइनली हम साल के उस फेज में पहुंच चुके हैं जहां पर हमें बहुत सारे सेल्स देखने मिलते हैं different different e commerce platforms पर, और इसी के साथ इंडिया के जो बजट Smart TV ब्रांड्स हैं वो भी अपने नए टीवीज़ को इसी टाइम ड्यूरेशन में इंडियन मार्केट में लॉन्च करते हैं। तो अगर आप भी टीवी लेने की प्लानिंग कर रहे हो, डिस्काउंट का इंतजार कर रहे हो, या फिर कोई नई टीवी लेना चाहते हो जो कि मार्केट में न्यू हो, तो ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। बाकी अगर वीडियो आप सभी के लिए यूजफुल निकल कर आती है तो वीडियो को लाइक करना है, और चैनल पर अगर आप नए हो, मुझे पहली बार देख रहे हो, तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, बिकॉज इस चैनल पर मैं आपके लिए smart TVs and home appliances से रिलेटेड वीडियोस लाता रहता हूं। एंड मैं आपको गारंटी देता हूं कि जब तक आपको आपका बेस्ट प्रोडक्ट नहीं मिल जाता, मैं आपके साथ हमेशा हूं। और इसी के साथ आप मुझे Instagram पर भी कॉन्टैक्ट कर सकते हैं अगर आपको अपने क्वेश्चन का आंसर यूट्यूब पर ना मिले तो। आईडी मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूं। आइए वीडियो को यहां पर हम शुरू करते हैं। तो चलिए सबसे पहले यहां पर हम बात करते हैं अपकमिंग सेल्स की। तो यहां पर फ्लिपकार्ट ने ऑलरेडी अनाउंस कर दिया है कि हमारी जो बिग बिलियन डे सेल है वो जल्दी शुरू होने वाली है। हालांकि एग्जैक्ट डेट्स अभी सामने निकल कर नहीं आए हैं, लेकिन जहां तक मुझे लग रहा है कि जो फ्लिपकार्ट की सेल है वो October फर्स्ट वीक, मतलब 8 से 15 तारीख के बीच में हो सकती है। एग्जैक्ट डेट अभी सामने निकल कर नहीं आई है, लेकिन जैसे ही कुछ अपडेट आता है मैं आपको Instagram या फिर यूट्यूब पर अपडेट कर दूंगा। इसी के साथ इसी टाइम ड्यूरेशन में जब फ्लिपकार्ट की सेल होगी तो अमेजॉन की सेल भी साथ में ही शुरू होगी। एक दो दिन का डिफरेंस होता है और हमेशा ऐसा देखा गया कि जब फ्लिपकार्ट की सेल आती है तभी अमेजॉन की भी सेल आती है। तो यहाँ पर ये जो अपकमिंग सेल्स हैं यहाँ पर आपको काफ़ी तगड़े डिस्काउंट्स देखने मिलने वाले हैं, स्पेशली इलेक्ट्रॉनिक कैटेगरीज पर। और डिटेल में जाए तो Smart Tv's पर भी आपको काफ़ी अच्छे डिस्काउंट्स देखने मिल सकते हैं। और ये जो सेल्स हैं ये नॉर्मल सेल्स की तरह नहीं है जो कि हर महीने आते हैं, ये one of the biggest sales हैं अमेजॉन और फ्लिपकार्ट की तरफ से, तो डिस्काउंट आपको मिलना पक्का है। इसी के साथ इसी सेल में कुछ नए प्रोडक्ट्स भी लॉन्च होने वाले हैं, तो बात कर लेते हैं Upcoming Smart TVs की। तो इस समय फ्लिपकार्ट पर जो है पोस्टर वगैरह आ चुका है Nokia के 2021 के नए टीवी का। कुछ ऐसी दिखती है Nokia की नई टीवी, और यहाँ पर कुछ हाईलाइट्स दी गई हैं टीवी को लेकर, जैसे कि यहाँ पर आपको Android TV 11 out of the box मिलने वाला है, तो काफ़ी अच्छी बात है। TCL के बाद अब यहाँ पर दूसरा नंबर Nokia का लगने वाला है जहां पर हमें Android TV 11 सपोर्ट देखने मिलने वाला है। इसी के साथ Nokia की अपकमिंग टीवी में आपको JBL पावर्ड स्पीकर्स देखने मिलने वाले हैं। अब यहाँ पर मुझे कोई अटैच डेडिकेटेड साउंड बार तो नहीं देखने मिल रहा जो कि Nokia के 2020 वाले मॉडल में देखने मिल रहा था, बल्कि यहाँ पर आपको नीचे छोटा सा एक पार्ट पार्ट देखने मिल जाता है। अब एग्जैक्टली वो स्पीकर है क्या है ये भी बताना थोड़ा सा मुश्किल है। तो फिलहाल ये फर्स्ट लुक यहाँ पर Nokia का आया है, और जहाँ तक मुझे लग रहा है कि जो प्रीवियस मॉडल था उससे थोड़ा सा अपग्रेडेशन आपको यहाँ पर नए मॉडल में देखने मिलने वाला है। और पिक्चर क्वालिटी वगैरह तो आपको डेफिनेटली अच्छी मिलेगी, बिकॉज 2020 वाले मॉडल में काफ़ी अच्छी पिक्चर क्वालिटी थी और इसी का अपग्रेडेड वर्जन है तो डेफिनेटली वो आपको निराश नहीं करेगा। तो जो लोग बजट ब्रांड की टीवी लेना चाहते हैं, बजट एंड्रॉयड टीवी लेना चाहते हैं, उनको मैं सजेस्ट करूंगा कि आप थोड़ा सा वेट कर लीजिए। लगभग 15 तारीख तक ये टीवी भी लॉन्च हो जाएगी और जो प्राइसिंग है वो भी ज़्यादा नहीं होगी। लाइक 43 इंच वेरिएंट की प्राइसिंग यहाँ पर 30 से लेकर 35,000 रुपीज़ तक हो सकती है। बाकी 55 इंच आपको वही 45 से लेकर 50,000 के आसपास देखने मिल सकता है। तो ये तो हो गई बात Nokia के अपकमिंग टीवी की। इसके बाद जो नेक्स्ट टीवी आपको इंडियन मार्केट में अगले मंथ देखने मिलने वाली है वो है हाइसेंस की तरफ से। तो यहाँ पर फ्लिपकार्ट पर हाइसेंस की नई 55 इंच QLED TV भी लिस्ट हो चुकी है और ये भी जब बिग बिलियन डे सेल शुरू होगा तभी लॉन्च होगी। यहाँ पर इस टीवी का वेट मैं खुद पर्सनली कर रहा हूँ बिकॉज मुझे ये टीवी थोड़ी सी अलग लग रही है और थोड़ी सी इंटरेस्टिंग लग रही है। अगर जो चीज़ें मैं यहाँ पर एक्सपेक्ट कर रहा हूँ, अगर टीवी वही स्पेसिफिकेशन के साथ आए तो ये TV one of the best option निकल कर आ सकती है। यहाँ पर अगर बात करी जाए स्पेसिफिकेशन की, जो कि अभी तक हमें पता है, तो ये जो टीवी है 55 इंच के स्क्रीन साइज के साथ आएगी, QLED TV होने वाली है, कलर्स काफ़ी अच्छे आपको मिलेंगे और यहाँ पर इसी के साथ फुल अरे बैकलाइटिंग देखने मिल जाती है। इसका मतलब ये है कि टीवी में आपको जो ब्लैक कलर्स है वो काफ़ी ज़्यादा डीप देखने मिलेंगे, कॉन्ट्रास्ट जो काफ़ी अच्छा मिलने वाला है। तो इसके साथ में अगर ब्राइटनेस भी काफ़ी अच्छी मिले, मेरे हिसाब से अगर इस टीवी में 500 600 निट्स की ब्राइटनेस मिल जाए तो मज़ा ही आ जाएगा। लगभग पचास साठ हज़ार रुपये के सेक्शन में one of the best TV निकल कर आ सकती है। और यहाँ पर आपको बताना चाहूँगा, हाइसेंस जो है वो इंडियन मार्केट में न्यू है, इसलिए ज़्यादा पॉपुलर नहीं है। लेकिन अगर हम बात करें इंटरनेशनल मार्केट की तो हाइसेंस जो है काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर ब्रांड है और हाइसेंस अपने कम प्राइस में अच्छी पिक्चर क्वालिटी के लिए जाना जाता है। तो अगर हाइसेंस यू सिक्स जी जो स्मार्ट टीवी इंटरनेशनल मार्केट में है, अगर वही टीवी ये लॉन्च करते हैं तो काफ़ी धमाकेदार टीवी होने वाली है। बट अभी फ़िलहाल ज़्यादा कुछ बोलना सही नहीं होगा बिकॉज अभी तक चीज़ें पता नहीं है। तो जब टीवी लॉन्च होगी तो हमें सारी चीज़ें पता चल जाएंगी। बाकी कोई अपडेट वगैरह आता रहेगा तो मैं आपको बताता रहूँगा। तो ये दो टीवीज़ है जो कि आपको अगले मंथ देखने मिलने वाले हैं। इसी के साथ यहाँ पर मुझे जस्ट अभी भी पता चला है कि Realme का भी एक नया प्रोडक्ट यहाँ पर लॉन्च होने वाला है, जो कि है Realme Google TV stick। जी हाँ, अब तक हमने एंड्रॉयड टीवी स्टिक देखा है, एंड्रॉयड टीवी बॉक्स देखा है, लेकिन यहाँ पर फर्स्ट टाइम इंडियन मार्केट में आपको Realme Google TV stick मिलने वाला है। ये बेसिकली एंड्रॉयड ऑपरेटिंग सिस्टम के साथ ही आएगा, लेकिन यहाँ पर आपको गूगल टीवी यूजर इंटरफेस मिलने वाला है। अगर मैं इंडियन मार्केट की बात करूँ तो अभी फिलहाल सोनी की टीवीज है जहाँ पर आपको गूगल टीवी यूजर इंटरफेस देखने मिल रहा है, और अब यहाँ पर Realme के इस स्टिक के बाद आप किसी भी टीवी में गूगल टीवी का मजा ले पाएंगे। बेसिकली गूगल टीवी क्या है, एंड्रॉयड ऑपरेटिंग सिस्टम ही है, बस ऊपर से आपको एक यूजर इंटरफेस मिल जाता है जो कि आपको डिफरेंट डिफरेंट प्लेटफॉर्म से कंटेंट रिकमेंड करता है, लाइक पैचवॉल आप समझ सकते हैं, जो कि आपको गूगल की तरफ से देखने मिलता है। तो Realme का ये डिवाइस भी आपको जल्द ही देखने मिलेगा मिलेगा। अब यहाँ पर हम बात कर लेते हैं कुछ और अदर अपकमिंग टीवीज की जो कि शायद से आपको आने वाले टाइम में इंडियन मार्केट में देखने मिल सकते हैं। तो इसमें सबसे पहला नाम है व्यू का। मैंने आपको कुछ कुछ महीने पहले ही अपडेट दिया था कि व्यू के सीईओ की तरफ से एक अपडेट आया है कि हमारी नई टीवीज लगभग सितंबर मंथ तक लॉन्च होने वाले हैं। फिलहाल उसके बारे में कोई नया अपडेट नहीं आया है। अगस्त तो एंड हो चुका है ऑलरेडी और यहाँ पर सितंबर भी एंड होने आया है। तो जहाँ तक मुझे लग रहा है अगर टीवी लॉन्च होना होगा व्यू की तरफ से तो वो October के स्टार्टिंग में लॉन्च हो सकता है। हालांकि अभी तक व्यू की तरफ से कोई ऐसा अपडेट नहीं आया है। स्टार्टिंग में एक अपडेट दिया गया था बट उसके बाद से कोई अपडेट नहीं आया, लेकिन आप एक्सपेक्ट कर सकते हो कि व्यू की भी नई टीवीज जो है वो आपको आने वाले कुछ टाइम में देखने मिल सकते हैं। इसी के साथ Nokia की टीवी लॉन्च हो गई है तो मोटोरोला भी जल्द ही अपनी टीवीज़ को लॉन्च करेगा। बेसिकली मोटोरोला और Nokia अब तो फ्लिपकार्ट के थ्रू ही हैंडल किए जाते हैं, टीवीज़ की मैं बात कर रहा हूँ। तो डेफिनेटली इसके बाद जो है मोटोरोला टीवीज़ भी लॉन्च किए जाएंगे। और Nokia एंड मोटोरोला की जो स्पेसिफिकेशंस है और जो एक्सपेक्टेशन है वो बढ़ चुकी है 2020 के बाद, बिकॉज 2020 ने इन्होंने काफ़ी अच्छा काम किया, काफ़ी यूनिक फीचर्स और काफ़ी अट्रैक्टिव फीचर्स वाले टीवीज़ इन्होंने लॉन्च किए थे। तो इससे यहाँ पर उम्मीद बढ़ चुकी है कि Nokia एंड मोटोरोला के जो नए टीवीज़ होंगे वो और भी बेहतरीन होने वाले हैं। तो ये दो टीवीज़ है जो कि आपको आने वाले कुछ टाइम में देखने मिल सकते हैं। इसके अलावा बाकी अदर ब्रांड्स है, सैन्यू है, इसके बाद में अपना Onida है, इनके टीवीज़ भी आप जो है एक्सपेक्ट कर सकते हो आने वाले कुछ टाइम में। तो ये है सारे अपकमिंग टीवीज़ जिनके लिए आप वेट कर सकते हो। फिलहाल टीवी की प्राइसेस थोड़ी सी हाई चल रही है, तो मैं सजेस्ट करूंगा कि आप थोड़ा सा वेट कर लीजिए, सेल में आपको डिस्काउंट भी मिल जाएगा और अगर आप कोई न्यू ऑप्शन चाहते हो तो आपको कुछ नए टीवीज़ भी देखने मिल जाएंगे। आई होप ये वीडियो आप सभी के लिए इंफॉर्मेटिव रहा होगा। एंड इसी के साथ अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है, आप कंफ्यूज हो अलग अलग ऑप्शंस को लेकर, आप मुझे Instagram पर कॉन्टैक्ट कर सकते हो। आईडी मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ। बाकी वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना। एंड बस आज के लिए इतना ही, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय सायोनारा।